आखिर क्यों 16 जनवरी 2022 के दिन बंगाल की एक फेमस एक्ट्रेस राइमा इस्लाम शिमू की हत्या कर दी गई? आखिर इन्हें किस लिए और किसने मारा था, चलिए जानते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, मेरा नाम है करुण और आप देख रहे हैं नाइट फाइल Podcast का एक और कमाल का एपिसोड। और अगर आप ऐसी ही आगे इंटरेस्टिंग stories देखना चाहते हैं तो Night Files Podcast को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। राइमा इस्लाम शिमू ने करीबन 50 से ज्यादा फिल्मों में काम किया था और साथ ही इन्होंने 20 से ज्यादा नाटकों में भी काम किया था। और कमाल की बात तो यह है, राइमा इस्लाम शिमू की लाश खुलेआम रोड पर मिली थी। जिस रोड पर इनकी लाश मिली थी, ये रोड बांग्लादेश के ढाका की ओर जा रहा था। राइमा इस्लाम शिमू की लाश जब 17 जनवरी 2022 के दिन मिली, तब पूरा का पूरा बांग्लादेश एकदम सहम उठा कि ये क्या हो गया है, इनकी हत्या कौन कर सकता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि राइमा इस्लाम शिमू 50 से ज्यादा फिल्में और 20 से ज्यादा नाटकों में काम कर चुकी हैं। जिस तरीके से राइमा की लाश मिली थी, उस तरीके से ये तो साफ पता चल रहा था कि उनकी बेरहमी से हत्या कर दी गई है। जब इनकी बॉडी को देखा गया तो ये बात तो एकदम सच हो गई थी कि रील और रियल लाइफ में बहुत फर्क होता है। जो चीज हम रील्स या फिर फिल्मों में कर सकते हैं वो रियल लाइफ में कभी भी नहीं होता और ना ही हम उसे करना चाहते हैं। और दोस्तों, ये बात तो आप सभी जानते ही हैं कि कोई फिल्म स्टार हो या फिर कोई नाटकों में काम करता हो, उनकी रियल लाइफ कैसी होती है। और यही राइमा के साथ भी हुआ। वो जैसे एक्टिंग करती थी, जैसे अपना रोल निभाती थी, वैसे तो वो नाटकों में और फिल्मों में बड़ी खुश नजर आती थी और रियल लाइफ में वो असल में बहुत ही ज्यादा दुखी थी। और इनका खून किसी दूसरे आदमी ने नहीं बल्कि बहुत ही करीबी इंसान ने किया था। और चौंका देने वाली बात तो यह है कि इनकी हत्या का कारण ना तो कोई अफेयर था, कोई किसी के साथ दुश्मनी नहीं, कोई पैसों का लेन देन नहीं, कोई इन्हें किसी प्रकार की दिमागी बीमारी भी नहीं थी। राइमा का जन्म साल 1977 में ढाका में एक मिडिल फैमिली में हुआ था और राइमा को तो बचपन से ही एक्टिंग करने का शौक था। और जब राइमा ने स्कूल और कॉलेज ढाका से कंप्लीट किया तो उसके बाद उन्होंने एक्टिंग का कोर्स भी किया। और सबसे बड़ी कमाल की बात तो यह है कि 19 साल की उम्र में ही राइमा ने पहली फिल्म साइन की थी और राइमा अपनी पहली फिल्म से ही बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो चुकी थी। उन्हें फिल्म पर्दे पर बहुत ही ज्यादा पसंद किया जाने लगा था। राइमा इस्लाम सिमू दर्शकों को इतनी ज्यादा पसंद आने लगी कि उनकी लगभग सभी फिल्में हिट होने लगी। और इसके पीछे का राज इनकी एक्टिंग तो थी ही थी और ये काफी ज्यादा खूबसूरत भी थी। और जब इनकी पहली फिल्म हिट हुई तो उसके बाद इन्होंने कभी अपनी पिछली जिंदगी में मुड़कर ही नहीं देखा। और जैसे जैसे इन्हें फिल्में मिलती रही वैसे वैसे ये बड़े से बड़े स्टार्स के साथ काम करने लगी। राइमा ने बड़े बड़े एक्टर्स के साथ भी काम किया और राइमा का छोटे पर्दे पर आना एक मजबूरी हो चुकी थी, क्योंकि बांग्लादेश के लोग राइमा के सीरियल्स को ज्यादा देखना पसंद करते थे। राइमा ने करीबन 25 कैरेक्टर्स में काम किया था, जिससे कि लोग उन्हें और ज्यादा पसंद करने लगे थे।
राइमा ने अमित हसन, बप्पा राज, साकिब खान, जाहिर हसन और मुशर्रत करीम के साथ भी इनकी जोड़ी अच्छी जमती थी। और ये सब सीरियल्स करते करते राइमा ने खुद का एक प्रोडक्शन हाउस भी ओपन किया। इस प्रोडक्शन के तहत कई सीरियल्स भी बनाए गए। इसके अलावा Raima the national business magazine के लिए भी इन्होंने रिपोर्टिंग की। राइमा को TV news channel ATN Bangla में सेल्स एंड मार्केटिंग में भी वाइस प्रेसिडेंट भी नियुक्त कर दिया गया था। राइमा को जल्द ही एक नामी ईएन इवेंट्स लिमिटेड कंपनी का भी सीईओ बना दिया गया था। और इतना सब करने के बावजूद भी राइमा ने अपना बांग्लादेश में एक ब्यूटी पार्लर भी शुरू कर दिया था, जिसका नाम रोज ब्यूटी पार्लर है। और हैरान कर देने वाली बात तो यह है, जो वहाँ का ढाका ग्रीन रोड इलाका है, वो राइमा के घर की वजह से भी जाना जाने लगा था, जो राइमा के फैंस के लिए किसी जन्नत से कम नहीं था। लेकिन ऐसा कोई सोच भी नहीं सकता था कि लाखों करोड़ों फैंस का मनोरंजन करने वाली राइमा इस्लाम शिनू की कोई हत्या कर देगा। और ना ही राइमा के फैंस को यह पता था कि राइमा की ज़िंदगी एकदम बदतर हो चुकी थी। वो अपनी ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा दुखी रहने लगी। और राइमा की ज़िंदगी के दुख की वजह था इसका पति शिखावत। शिखावत एक ऐसा शख्स था जो कभी राइमा पर जान छिड़का करता था। राइमा और शिखावत एक दूसरे से प्यार करते थे और इन्होंने 16 साल पहले लव मैरिज की थी। जो राइमा के फैंस थे, वो सिर्फ़ यही सोचा करते थे, राइमा अपने आलीशान घर में एक सुखी की ज़िंदगी जी रही हैं, वो एकदम खुश हैं, उन्हें किसी भी प्रकार की कोई टेंशन नहीं है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं था। फैंस को तो सिर्फ़ यही लगता था कि वो अपने घर में बड़े आराम से अपने पति के साथ मौज मस्ती कर रही होंगी, रोमांस कर रही होंगी, अपने बच्चों के साथ खेल कूद रही होंगी, या फिर अपने घर में कहीं बैठे गाना गा रही होंगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। राइमा पिछले कुछ ही दिनों से एक घुटन भरी ज़िंदगी महसूस कर रही थी, घुटन भरी ज़िंदगी को जी रही थी और ये सब करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और इसकी वजह से राइमा के दोनों बच्चे भी कुछ सहमे सहमे से रहने लगे। राइमा और उसका पति शिखावत वो कहने को ही एक दूसरे के साथ रहते थे और इन दोनों का पति पत्नी कहलाना भी एक मजबूरी बन चुकी थी। लेकिन इन दोनों के बीच मारकुटाई, झगड़ा, ये सब अब आम बात हो चुकी थी। इसका पति राइमा को मारा करता था, पीटा करता था। यह सब पता चला जब 17 जनवरी 2022 को राइमा की लाश मिली। 16 जनवरी 2022 के दिन राइमा अपनी एक शूटिंग के लिए गई थी, लेकिन फिर देर रात तक राइमा अपने घर नहीं लौटी और फिर घर वालों को चिंता होने लगी क्योंकि राइमा का फोन भी बंद जा रहा था। वहीं के पास ही एक पुलिस स्टेशन में राइमा की रिपोर्ट दर्ज कराई गई कि राइमा ऐसे ऐसे अपनी शूटिंग के लिए गई थी, लेकिन वो अभी तक घर नहीं पहुँची है। और पुलिस स्टेशन में राइमा की एक रिपोर्ट उसकी बहन फातिमा ने भी दर्ज कराई थी। ये सब पता चलते ही पुलिस वालों ने राइमा को ढूंढना शुरू कर दिया, लेकिन बहुत ढूँढने के बाद भी राइमा का कुछ पता नहीं चला। और अगले दिन सुबह राइमा का भाई पुलिस स्टेशन पहुँचा और उसने पुलिस वालों से पूछा कि मेरी बहन कहाँ है, मेरी बहन मिली या नहीं, लेकिन पुलिस वालों ने कहा कि हमने देर रात तक तुम्हारी बहन राइमा को ढूंढा, लेकिन वो हमें नहीं मिली। और ये सब पुलिस स्टेशन में पूछने के बाद राइमा का भाई खुद राइमा की तलाश करने के लिए पहुंच गया, लेकिन इस उम्मीद में कि उसकी बहन राइमा उसे मिल जाएगी, लेकिन वो उसे भी नहीं मिली। लेकिन 17 जनवरी 2022 के दिन हजरतपुर ब्रिज के पास कुछ लोग ऐसे ही टहल रहे थे, लेकिन फिर उन्हें साइड में पड़ा एक बोरा नजर आया। वो बोरा देखते ही उन्होंने पुलिस को कॉल किया और मौके पर पुलिस वहां पर पहुंची। और जब वहां पर पुलिस पहुंची, उन्होंने उस बोरे को खोलकर देखा तो उसमें थी राइमा की लाश, जो कि राइमा के दो टुकड़े कर कर बोरे में ठूसी गई थी और राइमा के गले पर चोट के निशान भी साफ दिखाई दे रहे थे। इससे यह पता चल रहा था कि राइमा को मारने से पहले उसके साथ जबरदस्ती की गई हो, उसे मारा पीटा गया हो। लेकिन राइमा का खून कौन कर सकता है? पुलिस वाले सिर्फ यही सोच रहे थे। और जब राइमा की डेड बॉडी मिली तो ये खबर पूरे बांग्लादेश में बड़ी ही तेजी से फैलने लगी और राइमा के फैंस एकदम आग बबूले हो चुके थे। बांग्लादेश में राइमा के फैंस इकट्ठा होने लगे। राइमा की बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। पुलिस को सीधा सीधा शक राइमा के पति शखावत पर जा रहा था, लेकिन जब उसका भाई पुलिस स्टेशन पहुंचा और उसने पुलिस वालों को यह बताया कि शखावत एक ड्रग एडिक्टेड है, वो अक्सर मेरी बहन को मारता पीटता था, वो जब देखो मेरी बहन से लड़ाई करता रहता था, मैंने भी उसकी कार में खून देखा है और वो 16 जनवरी 2022 के दिन सुबह अपने घर पर नहीं था और मुझे ये पक्का विश्वास है कि राइमा का मर्डर उसके पति शखावत ने ही किया है। और फिर 17 जनवरी 2022 के दिन शखावत ने राइमा की लाश इस जंगल में फेंक दी। और जब राइमा के भाई ने पुलिस को यह सब बताया तो पुलिस वालों को पूरा शक राइमा के पति शखावत पर आ चुका था। तो पुलिस वालों ने टाइम वेस्ट ना करते हुए शखावत को गिरफ्तार किया। और जब शखावत को गिरफ्तार किया गया तब पुलिस वालों ने उससे पूछा कि राइमा का मर्डर तूने किया है, तो शखावत ने भी बिना देरी किए सब सच उगलता गया। लेकिन तब तक राइमा के जो फैंस थे वो सभी कैंडल्स लेकर राइमा की शांति के लिए प्रे करने लगे। और अब सोशल मीडिया पर भी राइमा का मर्डर बहुत ही ज्यादा वायरल होता गया। लोग कैंडल्स लेकर अपने घर से निकलते रहे और राइमा के हत्यारे को फांसी देने के लिए कहते रहे। जब पुलिस वालों ने शखावत को गिरफ्तार किया तब शखावत ने बिना किसी मार कुटाई के उन्हें सब सच बताया। शखावत के बयान पर पुलिस वालों ने छह और लोगों को गिरफ्तार किया, जिसमें शखावत का ड्राइवर और उसी का एक जिगरी दोस्त अब्दुल्ला फरहाद भी था। और शखावत ने यह बताया कि मैंने फरहाद को फोन करके बुलाया था। पूछताछ करते हुए ये पता चला कि शखावत ने तो 16 जनवरी 2022 के दिन सुबह 7 बजे इन दोनों ने राइमा का खून किया और फिर उसकी लाश के दो टुकड़े करके बोरे में डाल दिया और उस बोरी को प्लास्टिक की तार से बांध दिया गया। ये बात किसी को ना पता चले कि हमने राइमा को मारा है, तो इसीलिए उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड और जो भी नौकर चाकर थे उन्होंने उन्हें छुट्टी दे दी। लेकिन शखावत को इस बात का नहीं पता था कि ये एक डोरी ही उसे फंसा सकती है। जब पुलिस शखावत से पूछताछ करने के बाद उसी के घर पहुंची तो उन्हें वहां पर उसी डोरी का एक पूरा बंडल भी मिला, जिससे शखावत पर शक की कोई भी गुंजाइश नहीं बची थी। और इन्होंने ये भी बताया कि राइमा की बॉडी को ठिकाने लगाने से पहले राइमा की बॉडी को मीरपुर ले गए थे, लेकिन वहां पर उन्हें कोई भी ऐसा घना जंगल या कोई सुनसान इलाका नहीं मिला जहां पर वो राइमा की बॉडी को फेंक सकें। वो मीरपुर में सभी जगह ढूंढकर वो वापस आ गए। उसने ये भी बताया कि राइमा की लाश उसके लिए बोझ बनती जा रही थी। मीरपुर से वापस आने के बाद वो अपने घर पहुंचे और उन्होंने रात होने का वेट किया। जब करीब साढ़े नौ बजे थे तो फिर वो अपने घर से निकले और वो दोनों फिर हरजतपुर के ब्रिज पर पहुंचे और जिस बोरे में राइमा की लाश थी उन्होंने उस बोरे को वहीं पर नीचे फेंक दिया और उन्होंने जल्दी में जो बोरा वहां पर फेंका था उसकी डोरी भी उन्होंने वहीं पर छोड़ दी, जो उनके खिलाफ एक सबूत बन चुकी थी। राइमा की बॉडी उस ब्रिज के नीचे फेंकने के बाद वो दोनों वापस घर आए और उन्होंने सारे सबूत मिटाने की सोची। फिर वो जिस कार में राइमा की बॉडी को लेकर गए थे वो कार एकदम खून से लथपथ हो चुकी थी। उन्होंने उस कार को अच्छे से धोया और गाड़ी में जो लाश की वजह से बदबू फैली थी उन्होंने उसे दूर करने के लिए उस गाड़ी में ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल किया। लेकिन ये सब करने के बाद भी, सबूत को मिटाने के बाद भी उस गाड़ी पर खून के धब्बे नहीं जा रहे थे। वो खून के धब्बे गाड़ी पर ही रह गए। यानी कि इस बात से तो ये साफ था कि राइमा एक शूटिंग पर गई है। ये सब झूठ था। ये सब झूठ इन दोनों ने ही फैलाया था कि राइमा ऐसे ऐसे 16 जनवरी की सुबह अपनी शूटिंग पर गई थी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। ये सब इन्होंने इसीलिए किया था ताकि वो राइमा को मार सकें और उसकी बॉडी को ठिकाने लगा सकें। लेकिन दोस्तों ये बात तो आपको ही पता है कि कातिल कितना ही चालाक क्यों ना हो, वो सारे सबूत क्यों ना मिटा दे, लेकिन फिर भी कोई एक ऐसा सबूत तो होता ही है जो कातिल अपने पीछे छोड़ ही जाता है। लेकिन फिर भी शखावत और जो उसका दोस्त था वो तो अभी नए नए थे, उन्होंने तो पहले कोई खून भी नहीं किया था। ये उनका पहला मर्डर था जो शखावत ने अपनी बीवी को मारा था। उन दोनों को तो ऐसे लग रहा था कि उन्होंने बड़ी ही चालाकी से राइमा को मार दिया और सारे सबूत मिटा दिए, लेकिन ऐसा नहीं था। वो तो बस निश्चिंत हो चुके थे कि वो तो अब पकड़े जाएंगे ही नहीं, उन्होंने तो सभी सबूत मिटा दिए। कुछ दिन शोर होगा, राइमा के फैंस हल्ला करेंगे और फिर शांत हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं था। शखावत ने पुलिस वालों के सामने बिना पिटे ही एक छोटे बच्चे की तरह उसने सब उगल दिया कि मैं राइमा से तंग आ चुका था, वो इसीलिए क्योंकि वो एक जानी मानी हस्ती बन चुकी थी और मैं कुछ भी नहीं। बस इसीलिए ही शखावत ने अपनी पत्नी राइमा को मार डाला। बस एक यही कारण था राइमा के मर्डर का कि राइमा एक जानी मानी हस्ती थी, उसे मिलने के लिए उसके फैंस दूर दूर से आया करते थे और शेखावत कुछ भी नहीं था। शेखावत एक ड्रग एडिक्ट था, वो सारा दिन नशे में धुत रहा करता था। बस इसी वजह से ही उसने राइमा का खून कर डाला।
शेखावत ने बताया कि मैंने तो यही सोचा था कि जब मैं राइमा का खून कर दूंगा उसके बाद मैं एक आलीशान जिंदगी जीऊंगा, मेरे पास पैसे की कोई कमी नहीं होगी और इन पैसों से मैं भी अपना छोटा मोटा कारोबार तो कर ही लूंगा। तो दोस्तों ये थी राइमा इस्लाम शिमू की मर्डर स्टोरी। दोस्तों आपको ये स्टोरी कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अभी चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें। एक लड़की को बिना किसी वजह से, बिना उसकी गलती से क्यों मार दिया गया? ना ही उसके परिवार की कोई गलती थी और ना ही किसी के साथ दुश्मनी, तो ऐसा क्यों किया गया? आखिर किसी और की सजा इस लड़की को क्यों मिली? चलिए जानते हैं स्टोरी के बारे में। दोस्तों ये स्टोरी कहीं और की नहीं, पंजाब लुधियाना से ही है और वहीं पास में एक बरनाला शहर है। यहाँ पर एक जसवंत सिंह नाम का आदमी रहा करता था और इस बंदे ने अपने घर के एक हिस्से में एक सैलून ओपन कर रखा था। उस सैलून से ही इस परिवार का घर खर्च चल रहा था और इनके दो बेटे और एक लड़की थी। लड़की का नाम हरप्रीत कौर। अब बेटी भी बड़ी हो चुकी थी और इसकी शादी के लिए कई रिश्ते भी आ चुके थे, लेकिन उसे वो रिश्ते कुछ ठीक ठाक नहीं लगे। आखिर जसवंत सिंह ने अपनी बेटी हरप्रीत कौर के लिए खुद ही रिश्ते ढूंढना शुरू कर दिया। और लुधियाना में इनकी एक बहन रहती थी जिसका नाम था भूली। उसी के थ्रू कोलकाता में रहने वाले रंजीत सिंह के बेटे हरप्रीत सिंह यानी कि हनी से हरप्रीत की शादी की बात चली। जो रंजीत सिंह थे वो प्रॉपर लुधियाना के ही रहने वाले थे, लेकिन रंजीत सिंह अपनी जवानी में कोलकाता जाकर बस चुके थे क्योंकि उनका वहां पर अपना एक होटल था, रेस्टोरेंट था जो कि ऊंचाइयां छू रहा था। उस होटल रेस्टोरेंट का भी एक अच्छा नाम था। उनके घर में किसी भी प्रकार की कोई भी कमी नहीं थी, इसीलिए वो अपने घर के लिए अच्छी संस्कारी और मेल मिलाप वाली बहू चाहते थे। सिर्फ रंजीत सिंह ने ही नहीं बल्कि हरप्रीत सिंह ने हरप्रीत कौर को पहले देखा और उसे पसंद भी कर चुका था। ये बात थी मार्च 2013 की, जब इन दोनों की आपस में बातचीत हुई, इनके परिवार वालों की आपस में बातचीत हुई, तो इनकी शादी की डेट 7 दिसंबर 2013 के दिन रख दी गई। जो जसवंत सिंह थे वो थोड़े से मिडिल फैमिली से बिलोंग करते थे। जो रंजीत सिंह था उसके पास बहुत अच्छा पैसा था, जो इन दोनों को अगर हम मिला के देखें तो इनमें बहुत अंतर था। अब इन दोनों की सगाई हो चुकी थी, शादी की डेट भी निकल चुकी थी। तो उसके बाद जसवंत सिंह के पास फोन पर धमकियां आने लगी कि भाई तुम कैसे भी करके अपनी लड़की की शादी यहीं पर रोक दो, वरना तुम्हारा अंजाम इतना बुरा होगा कि तुम सोच भी नहीं पाओगे। जसवंत सिंह ने रंजीत सिंह को फोन किया और कहा कि ऐसे ऐसे मेरे पास ये धमकी आई है। तो रंजीत सिंह ने कहा कि भाई कोई बात नहीं, टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, हमारे दुश्मन बहुत हैं, तो आप किसी चीज की भी टेंशन मत लो, जो होगा हम देख लेंगे। लेकिन इसके बावजूद भी जसवंत सिंह के पास धमकी भरे बहुत सी कॉल आई। कुछ अनजान आदमियों ने भी बरनाला उनके घर पहुंचे और वहां पर भी उनको धमकियां दी, शादी रोकने के लिए कहा, लेकिन जसवंत सिंह ने यह शादी नहीं रोकी। यहाँ पर अब जसविंदर सिंह लुधियाना के जनता नगर के 16 नंबर गली में अपने रिश्तेदार के घर आ चुके थे और दूसरी ओर जो रंजीत सिंह का परिवार था वो कोलकाता से शादी के लिए लुधियाना में भी पहुंच चुका था।
शादी के लिए उन्होंने लुधियाना का सबसे महंगा होटल, आप यकीन नहीं करेंगे लुधियाना का सबसे महंगा होटल उन्होंने बुक करवा लिया था कि भाई कुछ भी हो जाए लेकिन शादी एकदम क्लासिकल होनी चाहिए। 7 दिसंबर 2013 को शादी वाले दिन हरप्रीत कौर अपने पिता, अपनी मां और दो सहेलियों के साथ सजने के लिए सुबह करीबन सात बजे के आसपास लैक्मे के ब्यूटी सैलून पर पहुंची। हरप्रीत कौर तो अंदर सैलून में चली गई तैयार होने के लिए, लेकिन जो उसके माता पिता थे वो बाहर गाड़ी में ही बैठे हरप्रीत के तैयार होने का वेट कर रहे थे। अब सैलून तो पहले ही इन्होंने बुक करवा रखा था, तो जाते ही तो जाते ही हरप्रीत कौर को तैयार करना शुरू कर दिया। फिर करीबन साढ़े सात बजे के आसपास एक अननोन लड़का सैलून के अंदर घुसाता है। उसने अपना चेहरा किसी कपड़े से ढका हुआ था। सैलून के अंदर एंटर करते ही उस लड़के ने हरप्रीत कौर को इस तरीके से बुलाया कि भाई ऐसे कि वो उसे बहुत लंबे टाइम से जानता है। तो सबको भी कुछ ऐसा ही लगा कि ये इसके परिवार से ही कोई इसके नॉन का लड़का है। तो वो लड़का आवाज मारते ही हरप्रीत कौर के पास गया, जहां पर हरप्रीत कौर अंदर तैयार हो रही थी। हरप्रीत कौर के पास वो लड़का पहुंचते ही थोड़ी ऊंची आवाज में बोला कि मैंने तुझसे कहा था ना कि तू ये शादी कैसे भी करके रोक दे, लेकिन ना तो ये बात तूने मानी और ना ही तेरे बाप ने। और वो लड़का खाली हाथ नहीं था, उसके पास एक प्लास्टिक का बॉक्स था जिसमें तेजाब था। वहां पर उन दोनों की छोटी मोटी बहस हुई, लेकिन इसी के साथ साथ उस लड़के ने उस बॉक्स को खोला और उसमें जो तेजाब था वो हरप्रीत के चेहरे पर उड़ेल दिया और साथ में उसने अपनी जेब से एक कागज निकाला और वहीं पर फेंका और वो इस तरीके से उस सैलून से बाहर निकला। इतनी तेजी से वो सैलून से बाहर निकला कि जितनी तेजी से तो वो अंदर भी नहीं आया था। हरप्रीत कौर के मुंह के ऊपर तेजाब गिरते ही हरप्रीत कौर एकदम सुन्न हो चुकी थी और वो सिर्फ चीख चिल्ला रही थी। और जब ये बात सैलून में ही रह रहे लोगों को पता चली तो एकदम वो भी शॉक्ड हो गए और जोर जोर से चिल्लाने लगे। और ये सारा शोर शराबा जब मैनेजर ने सुना तो वो भी वहां पर पहुंचा और वो मैनेजर उस लड़के के पीछे भागा भी, लेकिन जब तक वो उसे पकड़ता तब तक वो लड़का कार में बैठकर वहां से निकल चुका था। इसी के साथ ये देखते हुए ऐसा लग रहा था कि वो अकेला नहीं था बल्कि उसके साथ और भी अननोन लड़के थे जिन्होंने ये सब कांड को रचा। जहां पर बैठकर हरप्रीत कौर मेकअप करवा रही थी, वहीं पास में दो तीन लड़कियां और भी अपना मेकअप करवा रही थी। और जब उस लड़के ने हरप्रीत कौर के ऊपर तेजाब को फेंका तो साथ ही साथ आसपास में बैठी जो लड़कियां मेकअप करवा रही थी उनके ऊपर भी वो तेजाब के छींटे आ गए। लेकिन यहाँ पर हरप्रीत कौर की हालत सबसे ज्यादा खराब थी। सैलून के मैनेजर ने तुरंत हॉस्पिटल में फोन किया, वहां पर एम्बुलेंस आई और सभी को जिनके ऊपर तेजाब गिरा था उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया। जो भी थोड़ा बहुत तेजाब दूसरी लड़कियों पर गिरा था उन्हें तो ट्रीटमेंट देकर हॉस्पिटल से छुट्टी मिल चुकी थी, लेकिन जो हरप्रीत कौर थी वो सच में बहुत ही ज्यादा सीरियस थी, क्योंकि हरप्रीत कौर का पूरा चेहरा और छाती ऐसे एकदम जल चुकी थी जो आप सच में देख भी नहीं पाएंगे। जो वहां पर दो लड़कियां थी और मैनेजर और जो उसके माता-पिता थे वो वहां की घटना के चश्मदीद गवाह थे। उन्हें सब कुछ पता था कि यहाँ पर कब, किस टाइम पर, कैसे हुआ, कौन आया, ये सब कुछ उन्हें पता था। हरप्रीत कौर के पिता ने वहीं के पास ही के पुलिस स्टेशन में इस कांड से रिलेटेड एक रिपोर्ट दर्ज करवाई। पुलिस वालों को जो सैलून में उस लड़के ने कागज फेंका था वो भी मिला। जब उसे खोल कर देखा गया तो उससे तो यही लग रहा था कि ये कोई लव लेटर है। और जो सैलून में अंदर और बाहर सीसीटीवी कैमरास लगे हुए थे, पुलिस ने उन सभी के रिकॉर्ड्स अपने पास लिए और एक-एक करके उन कैमरास की फुटेजेस को चेक किया। चेक करने के बाद उन्हें यही पता चला कि ये जो लव लेटर है ये सिर्फ पुलिस वालों को गुमराह करने के लिए वहां पर फेंका गया था, क्योंकि हरप्रीत कौर का किसी के साथ भी कोई भी लव रिलेशनशिप था ही नहीं। जब पुलिस वालों को इस बात का पता चला कि जब हरप्रीत कौर किसी से प्यार ही नहीं करती, ना ही उससे कोई प्यार करता था, तो ये जब लव मैटर है ही नहीं तो आखिर इसके पीछे वजह क्या है, क्यों एक दुल्हन के ऊपर तेजाब फेंका गया, वो भी फेरों से सिर्फ एक घंटा पहले। जो वहां का इन्वेस्टिगेशन पुलिस ऑफिसर था उसे भी ये बात बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही थी। और यहाँ पर हॉस्पिटल में हरप्रीत कौर बयान देने के लिए बिल्कुल भी सक्षम नहीं थी। जब उसके मुंह के ऊपर तेजाब फेंका गया तब उसी टाइम हरप्रीत एकदम बेहोश हो चुकी थी और तब से लेकर अब तक हरप्रीत कौर होश में ही नहीं आई। उसकी हालत में कोई भी सुधार नहीं आ रहा था। जब वहां के डीएमसी के हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने वहां पर उन्होंने हाथ खड़े कर दिए कि भाई आप हरप्रीत को कहीं और ले जाओ, ये हमारे बस से अब बाहर होता जा रहा है। तब लुधियाना के पुलिस कमिश्नर ने और साथ में जो एक दो पुलिस वाले और थे उन्होंने अपने गवर्नमेंट फंड से, जो पुलिस वालों का एक फंड होता है, उस पैसों से हरप्रीत कौर को मुंबई में शिफ्ट किया। जी हाँ, मुंबई में अब लुधियाना से डीएमसी हॉस्पिटल से मुंबई में हरप्रीत को शिफ्ट किया जा चुका था। जो इंस्पेक्टर हरपाल सिंह था उसने रंजीत सिंह और उसके बेटे हरप्रीत सिंह, इन दोनों को बैठाकर उनके पूरे परिवार का चिट्ठा उस पुलिस वाले ने पूछा कि भाई बताओ तुम्हारा परिवार किस तरह का है, तुम्हारे कोई दुश्मन है या फिर क्या सिस्टम है, मुझे सब कुछ बताओ। तब आखिर पुलिस वालों की समझ में ये पूरा मामला आ चुका था जब उन दोनों ने कुछ बातें बताई। जब उन्होंने ये सब सच्चाई बताई तब उन्होंने पटियाला के एक रंजीत नगर जगह पर कोठी पर छापा मारा। वहां पर जब पुलिस वालों ने छापा मारा तब एक लड़का जो छत से कूदकर भागने की कोशिश कर रहा था और भागते भागते उसकी टांग भी टूट चुकी थी, लेकिन वो पुलिस वालों के हाथ अब चढ़ चुका था। उस आदमी का नाम पलविंदर सिंह उर्फ पवन था। पवन के अलावा उसी घर में एक 30-32 साल की महिला को भी गिरफ्तार किया गया जिसका नाम था अमृतपाल कौर। जब इन दोनों को पुलिस स्टेशन ले जाकर इनसे सख्ताई से पूछा गया, हमें इसके बारे में पूरी सच्चाई जाननी है, हमें बताओ कि ये सब किसने किया है, तब कोई और नहीं अमृतपाल कौर ही थी।
जो हरप्रीत सिंह की भाभी थी और इसका हरप्रीत सिंह के भाई से तलाक हो चुका था। बस अपनी इसी रंजिश को पूरा करने के लिए अमृतपाल कौर ने ही रंजीत सिंह यानी कि अपने ससुर को फोन करके कहा और उन्हें भी शादी रोकने के लिए मना किया गया था, लेकिन उन्होंने भी ऐसा नहीं किया। इसी कारण बस हरप्रीत कौर के ऊपर इसने तेजाब गिरवा दिया। अमृतपाल कौर से जो भी इसके बारे में पूछताछ की गई, सच में अगर आप इस बात को जानेंगे तो आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अमृतपाल कौर भी लुधियाना की ही रहने वाली थी। अमृतपाल कौर एकदम खुले विचारों की थी। इसके मेल फ्रेंड्स इतने ज्यादा थे कि सच में आपको बताना ही मुश्किल है। अमृतपाल कौर इतनी जिद्दी हुआ करती थी कि इसके माँ बाप भी इसे नहीं रोक पाए। सन 2003 में रंजीत सिंह के बड़े बेटे तरंग सिंह से अमृतपाल कौर की 2003 में ही शादी हो चुकी थी। कोलकाता में शिफ्ट हो चुकी थी। जब अमृतपाल कौर अपने ससुराल पहुंची, वहां पर जाकर इसे पता चला कि जो इसका पति तरंग सिंह है वो तो नपुंसक है। उसे तो बस यही लग रहा था कि उसके साथ धोखा हुआ है। लग क्या रहा था, इसके साथ हुआ भी धोखा ही था। वहां पर रह रहकर यह अपने पति के साथ और दूसरे लोगों के साथ एकदम चिड़चिड़ी हो चुकी थी। फिर छोटी छोटी बातों पर अमृतपाल कौर लड़ाइयां करने लगती और अपने ससुर और पति को छोटी छोटी बात पर ताने भी दिया करती। ऐसे ही करते करते अमृतपाल कौर उस परिवार के ऊपर एकदम हावी हो चुकी थी और अपनी इज्जत को बचाने के लिए लोगों में कोई तमाशा ना हो, इसके लिए अमृतपाल कौर के आगे उस परिवार में से कोई भी सदस्य इसके आगे चूं तक भी नहीं करता था। और इन्हीं लड़ाई झगड़ों से बचने के लिए, इस समस्या से निपटारा पाने के लिए तरंग सिंह अपनी घरवाली को लेकर विदेश में शिफ्ट हो चुका था। फॉरेन में रहकर उसके दो लड़के हुए और बच्चों के जन्म के बाद दोनों वापस कोलकाता में शिफ्ट हो चुके थे। इन्हें तो यही लगा था कि हाँ अब बच्चे भी हो चुके हैं, वापस हम कोलकाता जाएंगे और पहले जैसे लड़ाई झगड़े नहीं होंगे। लेकिन जब ये कोलकाता पहुंचे तब इनके झगड़े पहले से भी ज्यादा बढ़ने लगे और इतने बढ़ते गए कि बात अब यहाँ पर तलाक की आ चुकी थी। हाँ, अमृतपाल कौर ने दोनों बच्चे तरंग सिंह को दिए और तरंग सिंह के साथ अब इसने डाइवोर्स ले लिया था। इस डाइवोर्स में अमृतपाल कौर ने 70 लाख रुपए कैश और लुधियाना में एक फ्लैट भी लिया था। तलाक के बाद अब अमृतपाल कौर पूरी तरह से तरंग और उसके परिवार के चंगुल से आजाद हो चुकी थी। पैसों की भी अब उसके पास कोई भी कमी नहीं थी। सन 2013 में उसने एक एनआरआई अमिंदर सिंह के साथ शादी कर ली। अमिंदर सिंह वेस्ट लंदन में रहता था। शादी के कुछ ही दिनों बाद अमरिंदर सिंह वापस लंदन चला गया और अमृतपाल कौर अपने मायके में ही रहने लगी। पति के वापस फौरन जाने के बाद कुछ ही दिनों बाद अमृतपाल कौर की जान पहचान बलविंदर से यानी कि पवन से हुई। पवन एक ऐसा लड़का था जिसे हम उठाई गिरा भी हमारी भाषा में कह सकते हैं, इसीलिए उसके पिता ने भी उसे अपने घर से निकाल दिया था। और यहाँ पर अमृतपाल कौर को भी एक सहारे की बहुत जरूरत थी।
इसीलिए उसने पवन से नजदीकियों को बढ़ाना शुरू किया। यहाँ पर अब पवन के अमृतपाल कौर से संबंध अच्छे बन चुके थे तो पवन यहाँ पर उसके इशारों पर नाचने लगा और अमृतपाल कौर तो अपनी जिंदगी अपने तरीके से ही जी रही थी। फिर एक दिन अचानक अमृतपाल कौर को पता चला कि उसके पति के छोटे भाई यानी कि तरंग के छोटे भाई हरप्रीत सिंह की शादी बरनाला में रहने वाली हरप्रीत कौर से हो रही है, जो दिखने में बेहद ही सुंदर है। तो उसे जैसे एकदम गुस्सा सा आ गया, वो एकदम आग बबूली हो चुकी थी कि कुछ भी हो जाए कि उस परिवार में किसी भी लड़के की शादी हो ही नहीं सकती, अगर होती भी होगी तो मैं नहीं होने दूंगी। अमृतपाल कौर ने तुरंत अपने ससुर रंजीत सिंह को फोन करके कहा, रंजीत सिंह तुम ये बात कान खोलकर सुन लो कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हारे घर में शहनाई तो बिल्कुल भी नहीं बजने दूंगी। रंजीत सिंह ने उसकी इस धमकी को कुछ ज्यादा सीरियस नहीं लिया और वो अपने बेटे हरप्रीत सिंह की शादी की तैयारी करने लगा। अब यहाँ पर अमृतपाल कौर के पास ना तो पैसे की कमी थी और ना ही शैतानी दिमाग की। उसने ये सब बात पवन को बताई और पवन और इसने दोनों ने मिलकर एक प्लानिंग की कि कोलकाता जाकर परिवार के साथ कुछ ऐसा किया जाना चाहिए कि ये कभी किसी की भी शादी के बारे में सोचेंगे ही नहीं। पर इनके लिए ये काम इतना आसान नहीं था। फिर अमृतपाल कौर के दिमाग में एक शैतानी आइडिया पनपता है। उसने ये सोचा कि हम उनके परिवार को तो कुछ कर नहीं सकते, लेकिन जो लड़की वाले हैं वो तो यहीं के रहने वाले हैं और उनकी लड़की भी बहुत ही ज्यादा सुंदर है। अगर उस लड़की की सुंदरता को खत्म कर दिया जाए तो फिर ये शादी रुकना तय है। पलविंदर को भी इसका ये विचार एकदम सही लगा और पलविंदर ने ही कहा कि अगर उस लड़की के ऊपर तेजाब घेर दिया जाए तो शादी क्या अपने आप रुक जाएगी। इन दोनों की इस प्लानिंग पर एकदम सहमति बन चुकी थी कि हाँ, हमें अब ऐसा ही करना चाहिए, शादी रुकवाने का एकदम यही सही उपाय है। अमृतपाल कौर ने पलविंदर को यह सब करने के लिए कहा और उसे ये काम करने के 10 लाख रुपए दिए। पलविंदर ने इस काम के लिए अपने चचेरे भाई यानी कि सनी को भी अपने साथ मौजूद कर लिया और इन्हें यह भी पता था कि यह काम सिर्फ दो लोगों का तो नहीं है। तो पलविंदर ने अपने तीन दोस्तों को और शामिल किया। पलविंदर और सनी तीन बार उसके घर वाली जगह यानी कि बरनाला में उसके घर के आसपास गए कि हरप्रीत कौर के ऊपर कैसे भी करके हमें तेजाब फेंकना है, पर वहां पर उन्हें तीनों बार मौका नहीं मिला और वो वापिस आ गए। इसके बाद अमृतपाल कौर ने उन तीनों को लुधियाना में बुला लिया था, क्योंकि उसे ये बात भी पता चल गई थी कि 5 दिसंबर को हरप्रीत कौर का परिवार लुधियाना में आ चुका है। 6 दिसंबर 2013 के दिन पलविंदर भी अब लुधियाना में पहुंच चुका था। पलविंदर ने अपने फूफा की एक जैन कार मांगी। उसने अपने फूफा को यह कहा कि मुझे अपने दोस्तों के साथ शादी में जाना है, मुझे एक गाड़ी चाहिए। इसी कार के आगे पलविंदर ने एक डुप्लीकेट नंबर प्लेट लगवाई जिसका नंबर था P B eleven Z nine zero nine zero. Number plate change करने के बाद वो हरप्रीत कौर के ऊपर तेजाब फेंकने के लिए गया। अमृतपाल कौर ये बात भी पता लगा चुकी थी कि हरप्रीत कौर तैयार होने के लिए लैक्मे के ब्यूटी सैलून में ही जाएगी।
इसीलिए एक दिन पहले ही पलविंदर ने सारी प्लानिंग कर ली कि मुझे इस सैलून में कैसे जाना है और हरप्रीत कौर के ऊपर तेजाब फेंके कैसे बाहर निकलना है और मुझे कहां से कौन से रास्ते से भागना है। ये सारी प्लानिंग पलविंदर एक दिन पहले ही कर चुका था। ये सारी पूछताछ करने के बाद तीन दिनों के लिए पुलिस वालों ने ऊपर से अथॉरिटी ली, हमें इनको तीन दिनों के लिए रिमांड पर रखना है, तो उन्हें यह अथॉरिटी अलाउ हो गई। वो इन्होंने अथॉरिटी रिमांड की इसलिए ली क्योंकि उन्हें सारे सबूत इकट्ठा करने थे। इन्होंने तीन दिन के अंदर उन्हें रिमांड पर लिया और सारे सबूतों को इकट्ठा किया। इकट्ठा करने के बाद इन्हें वापस उस पुलिस स्टेशन में भेज दिया गया और सारे सबूत जुटाने के बाद इन सभी को अदालत में पेश किया गया। अदालत में भेजने के बाद इन्हें इन सभी को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। जी हाँ, उम्र कैद की सजा, और इन्हें वापस जेल भेज दिया गया। और हम यहाँ पर हरप्रीत कौर की बात करें तो मुंबई में नेशनल बर्न्स सेंटर में हरप्रीत कौर ने 27 दिसंबर 2013 के दिन सुबह 5 बजे के आसपास अपना दम तोड़ दिया था। वहीं पर हरप्रीत कौर का पोस्टमार्टम किया गया। पोस्टमार्टम करने के बाद मुंबई से हरप्रीत कौर की बॉडी को फ्लाइट के द्वारा दिल्ली लाया गया और वहां से वापस उसके घर पहुंचाया गया। अगर इस केस की बात करें तो इस केस में ब्यूटी पार्लर का मैनेजर और वहां पर काम करने वाली लड़कियां और जो भी वहां पर अपना मेकअप करवा रही थी किसी की मैरिज के लिए या खुद की मैरिज के लिए तैयार हो रही थी, साथ में हरप्रीत कौर के माता-पिता, ये सभी गवाह थे और ये टोटल 38 गवाह थे जो कि हरप्रीत कौर के ऊपर जब तेजाब गिरा गया था उस केस के। जो सैलून की सीसीटीवी की फुटेज थी वो भी कोर्ट में पेश की गई। जिस कोर्ट में इन सभी को पेश किया गया उस कोर्ट में जो वहां के जो जज थे उन्होंने अमृतपाल कौर को और पलविंदर को उम्र कैद की सजा सुनाई, लेकिन इस सजा के साथ साथ एक शर्त भी रखी, दोनों दोषी पूरे 25 साल तक जेल में रहेंगे, कोई बीच में इन्हें बेल नहीं मिलेगी। और इसके अलावा इन दोनों के ऊपर नौ लाख साठ हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया गया। जो जुर्माने की ये रकम थी इसमें से 6 लाख रुपए हरप्रीत कौर की फैमिली को दिए जाएंगे और जो ब्यूटी पार्लर में जो लड़की अपना मेकअप करवा रही थी अपनी शादी के लिए उसे भी 1 लाख रुपए उस रकम में से दिए जाएंगे। और जो ब्यूटिशियन थी, जो दो लड़कियां और थी जो मेकअप कर रही थी, उन्हें भी पचास-पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। और बाकी सभी को भी उम्र कैद की सजा तो हो ही चुकी थी, लेकिन इसके साथ साथ इन पर भी सवा सवा लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। अब दोस्तों आप मुझे बताइए, आपको क्या लगता है इसमें इनके साथ और क्या करना चाहिए था? क्या इनके साथ इससे भी बुरा करना चाहिए था? क्योंकि यहाँ पर इस लड़की की कोई गलती नहीं थी, इसके परिवार की कोई गलती नहीं थी। जिस लड़की के ऊपर तेजाब गिरा गया, अब आप खुद सोचकर देखिए उस पर, अब वो तो मर चुकी है, लेकिन उसके परिवार वालों के ऊपर आज भी क्या बीत रही होगी। आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और ये मेरी Instagram आईडी है, अगर आपने मुझे अभी तक Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो वहां पर जाकर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, जल्दी जाकर फॉलो कीजिए और Instagram आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पिछली वीडियो का शाउट आउट केबो ताजुंग को, comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं ऐसी ही एक और चौंका देने वाली स्टोरी के साथ।